है जो नमस्कार मित्रों कैसे हैं आप हमारे چینल में आपका स्वागत है मित्रों सोंवार बहगान्षी की आराधना का दिन है इस दिन भोले नात का आश्रवात पाने के लिए लोग वर्त रखकर उनकी उपाषना करते हैं दामिक मानेता है कि सोंवार के दिन सीव आरादना करने से जादकोत की मनोकामना पूर्ण होती है इस दिन भगान शिव को कुछ विशेश शीजे अरपित करने से जादकोत को सिगर ही फल प्राप्त होता है आज हम आपको कुछ एसे विशेश उपाये बताएंगे जिने सुमवार के दिन करने से बगवान शीव का आसिरवाद मिलेगा और आपकी मनोकामना पूर्ण होगी तो मित्रों यहाँ उपाय इस परकार है मित्रों मन की मुराद पूरी होने के लिए आपको शीव की आरादना करनी चाहिए अगर सोमवार के दिन भगवान सीव को सचे मन से पूजा की जाए तो सारे कलेस्टों से मुक्ति मिलती है और मन की सारी मुरादे जरूर पूरी हो जाती है भगवान सीव को प्रशन करने के लिए सोमवार को सुबह उठकर सनान करके भगवान सीव की आराधना करनी चाहिए के फूल और दूद गंगाजल चड़ाए इन्हें चड़ाने से बहगवान सेंका जल्दी प्रसंद होगा अपनी करपा आपके उपर बनाते हैं इसके साथ ही भगवान सीव को लगा है इन चीजों का भोग जिससे आपकी हर मनोकामनाय पूर्ण हो जाती है इसके साथ बहगवा प्रसंद हो जाते हैं मुटुर्ण के साथ सेमवार के दिन कुछ मंद्रों का जयब करना हों जाती हैं में ट मढंगे दिन महमन्तु जिय sudah मौन तनी बहुत ती है और सव्मवार के दिन यूप गाय का कच्चा दूच Babud Cry की कृपा आपकर हमेशा ही बनी रहती है मित्रो इसके साथ ही चंद्रग्राः की स्रामची के लिए भी आपको सुमवार को यह हुपाय करना चाहिए मित्रो सुमवार के दिन सनान ध्यान कर सपेद रंग के वस्तों को धारन कर लेना चाहिए और माता जी की सेवा करे इसके साथ मित्रो जरुत मंद लोगों को इस दिन सपेद रंकी खाद सामगी को दान करना शाहिए इस उपाय को करने से आपकी कुम्ली में चंद्रग्रह की इस्तती मजबूत होगी और आपकी जो भी समश्याएं होंगी वह समाप्थ हो जाएगी तो मित्रो यहती हमारी कुछ जानकारी अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें